Hey guys, welcome to Resource Point, myself Rishika. आज अभी हम लोग डिस्कस करने वाले VISION IAS के CURRENT AFFAIRS जो कि जून मंथ का है। तो काफ़ी टॉपिक कंप्लीट हो चुका है। आइए आज हम लोग साइंस एंड टेक स्टार्ट करेंगे। सोशल इश्यूज हमारे कंप्लीट हो गए, तो साइंस एंड टेक में जो आज हम लोग टॉपिक देखेंगे वो पहला है COVID nineteen therapies and anti microbial resistance. अब इसमें भी एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस की बात आ रही है तो डिटेल में देखने वाले हैं एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस होता क्या है और कोविड नाइन्टीन थेरेपीज़ है क्या, उसके बारे में देखेंगे। पेटेंट पूल काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, मत-, मतलब इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये सारा टॉपिक है। Plasma bank again very important, plasma, plasma therapy क्या है, प्लाज्मा बैंक क्या है, you should know each and every point, okay. फिर इंडिया का ट्यूबरक्लोसिस रिपोर्ट 2020 निकल कर आया है, तो इसके बारे में भी देख लेंगे अगर टाइम बचा तो। उसके बाद आप लोग देखिए कि इंडिया का national space promotion and authorisation centre है इन स्पेस है, इससे रिलेटेड हम लोग क्विज सॉल्व किए थे जब, अ, अ, मॉर्निंग में जो आप लोग की सेशन चलती है Insightsias की, तो उससे, उसमें हम लोग इस, इस टॉपिक से रिलेटेड जो है क्विज सॉल्व किए थे। तो अभी हम लोग इस टॉपिक से रिलेटेड डिटेल में देख लेंगे तो आपकी जो कन्फ्यूजन है वो पूरी तरीके से दूर हो जाएगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले कल जो मैं लेसन ली थी उससे रिलेटेड कुछ क्विज है, आप लोग को उसका जवाब, अ, कमेंट बॉक्स में देना है। उसके बाद हम लोग जो है ना कल डिस्कस कर लेंगे उसके आंसर और फिर हम लोग आर्टिकल्स देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप लोग को मेरे प्रीवियस लेसन देखनी है तो आप लोग को मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। प्लेलिस्ट में आकर आप लोग डिफरेंट डिफरेंट मंथ की लेसन्स देख सकते हो या फिर इस मंथ की भी जो है स्टार्टिंग से आप लोग देख सकते हो। सो चलिए आज स्टार्ट करते हैं। सो, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन मैं पूछूंगी। फर्स्ट है कि आपको बताना है कि ईट राइट मूवमेंट ये, ये इनिशिएटिव किसका है, किसके तरफ से ये इनिशिएटिव लिया गया है, मिनिस्ट्री भी बता सकते हैं या फिर कोई ऑर्गेनाइजेशन है तो उसका भी नाम बताइएगा। साथ ही ये ईट राइट फूड मूवमेंट है क्या, इसके बारे में भी बताना है कि इसका एम क्या है। सेकेंड है कि Swachh Bharat mission Gram phase 2 start हुआ है, ग्रामीण ये फेज़ 2 स्टार्ट हुआ है, तो सबसे पहले आपको बताना है कि कब से कब तक ये इसका इम्प्लीमेंटेशन पीरियड है। सेकंड थिंग कि इसका एम क्या है। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण फर्स्ट फेज़ हम लोग देखे जिसमें कि टॉयलेट कंस्ट्रक्शन वगैरह था और ओपन डेफिकेशन फ्री उसका एम था, लेकिन सेकंड में क्या एम है ये आपको बताना है। थर्ड है यहाँ पे आपको बताना है कि कौन से डेवल-, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के बारे में बात हो रहा है, कि यहाँ पे आपका एम रखा गया है कि inclusive and equitable equality education होना चाहिए और लाइफ लॉन्ग लर्निंग अपॉर्चुनिटी सबको प्रमोट करना है। तो ये जो हमारा एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, तो आपको बताना है कि कौन से गोल नंबर का यहाँ पे बात हो रहा है। टोटल सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की बात करें तो 17 है, जिसका टारगेट है कि 2030 तक इसको हम लोग को मीट करना है, ठीक है। तो इतना बात ध्यान रखिएगा। और बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, I don't think कि मैं बहुत ही ज़्यादा वास्ट क्वेश्चन पूछती हूँ, तो भी आप लोग जो है, अ, आंसर देने में इतना ज़्यादा कंजूसी करते हो। आंसर दीजिए, आप ही लोग का बेनिफिट होगा, मेरा कुछ बेनिफिट नहीं हो रहा। आप लोग लिखोगे तो आपके माइंड में कहीं ना कहीं वो सेट हो जाता है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में बहुत, अ, एग्जाम में आप लोग बहुत ज़्यादा जो है कंफर्टेबल फील करोगे, सो दैट्स वाई कोशिश कीजिए आंसर देने का। चलिए अब हम लोग अपने आर्टिकल पे आते हैं।
तो स्टार्ट करते हैं कोविड नाइन्टीन थेरेपीज़ के बारे में और एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस के बारे में। पहले समझने का कोशिश कीजिए कि न्यूज़ में ये टॉपिक क्यों था। बहुत सारा कंसर्न देखने को मिल रहा है कि फैटल बैक्टीरियल रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस, जो कि आपका हॉस्पिटल स्टे में, हॉस्पिटल में रहने से इस तरीके के इन्फेक्शन आपका निकल कर आ रहा है। क्यों? क्योंकि थेरेपीज़ जो है वो यहाँ पे कोविड नाइन्टीन पेशेंट को दिया जा रहा है, ठीक है। तो कोविड नाइन्टीन के पेशेंट आपको हर एक हॉस्पिटल में देखने को मिल रहे हैं, उनको जो यहाँ पे थे-, थेरेपी दिया जा रहा है उस थेरेपी से जो है ना क्या निकल कर आ रहा है, फैटल बैक्टीरियल रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, यानी कि थोड़ा बहुत जो है आपके, अ, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। जब आप सांस ले रहे हो ना तो उसमें कहीं ना कहीं आपको इन्फेक्शन फील हो रहा है, जस्ट because क्योंकि आप लोग हॉस्पिटल में अगर रह रहे हो कुछ दिन भी तो, ठीक है। चलिए आइए समझते हैं कि किस तरीके की बीमारी है, क्या है, नहीं है। एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस की बात करते हैं, ठीक है। सबसे लेमैन लैंग्वेज में मैं आपको समझाने का कोशिश करती हूँ। जैसे आप लोग कोई भी मेडिसिन लेते हो, मान लीजिए पैरासीटामोल ही आप ले रहे हो, ठीक है, तो इसको आपने लिया दो साल तक रेगुलर, यानी कि मान लीजिए कि आपकी जो तबीयत है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है, दो दो महीने में आपको फीवर आ रहा है या फिर बॉडी पेन भी होता है, तो पैरासीटामोल जो है ये आपका रिकमेंडेबल होता है। तो आप लोग ले रहे हो दो साल तक कंटिन्यूस ले रहे हो, यानी कि एक महीने दो महीने के इंटरवल पर ले रहे हो, दो साल या फिर पाँच साल। इसके बाद क्या होगा ना कि आपके बॉडी में पैरासीटामोल, जब भी आप फीवर होगा पैरासीटामोल लोगे या फिर आपकी बॉडी पेन होगी पैरासीटामोल लोगे, तो उससे क्या होगा ना कि आपकी बॉडी में इसका असर ख़त्म हो जाएगा। इस मेडिसिन से लेने में आपकी जो है ना, ना बॉडी पेन दूर होगा, ना ही आपकी फीवर कम होगी। तो इसको क्या कहते हैं कि हमारे बॉडी में जो है ना ये दवा भींग गई है, हमारे बॉडी में ये दवा का आदत हो गया है, हमारे बॉडी में जो बैक्टीरिया है, वायरस है, फंगस है, फंजाई है, उनको इस तरीके की दवाई का जो है ना आदत हो गया। और आदत इन द सेंस कि वो अपने नेचर को चेंज कर दिए, क्योंकि वायरस आप लोग को पता है कि वायरस आज के डेट में जो है ना उसकी नेचर समझने में प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि वायरस जो है बॉडी के अंदर जाने के बाद डिफरेंट डिफरेंट तरीके के वो नेचर अपना जो है बदल लेते हैं, तो इसलिए उसको एक वैक्सीन से ट्रीट कर पाना थोड़ी सी लिटिल बिट डिफिकल्ट हो जाती है और किसी भी वायरस के वैक्सीन को डेवलप करने में थोड़ा लंबा समय लग जाता है। बट यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस के बारे में। तो जो मेडिसिन यानी कि आपका पैरासीटामोल पाँच साल के बाद जो है आपको काम नहीं कर रहा है, इट मीन्स कि अब आपकी बॉडी में क्या चाहिए, तो पैरासीटामोल से हाई डोजेस चाहिए। कुछ हाई डोजेस की आप मेडिसिन लोगे तब आपकी फीवर डाउन होगी, तब आपके जो, अ, बॉडी पेन है वो दूर होगा। तो इस चीज़ को हम लोग कहते हैं ना एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस, यानी कि रेसिस्ट हो गया है मेडिसिन हमारे बॉडी में, और ये हर एक डिफरेंट डिफरेंट जो है आपको डिजीज़ में देखने को मिलेगा। ये कब होता है, देखिए यहाँ पे डेफिनेशन दिया गया है, जब कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, कहने का मतलब है कि मान लीजिए कि बैक्टीरिया हो गया, वायरसेस हो गई या फिर फंजाई है, पैरासाइट्स है, वो चेंज हो जाते हैं। जब वो एंटी माइक्रोबियल ड्रग्स के एक्सपोज होते हैं वो तो अपने को चेंज कर लेते हैं, यानी कि उनको मारने के लिए या फिर उनको, आ, उनको ख़त्म करने के लिए जो हम लोग मेडिसिन देते हैं तो उससे क्या होता है कि वो अपने नेचर को चेंज कर लेते हैं। जैसे एंटीबायोटिक्स खाते हो आप लोग, आप लोग को अगर ब-, कहीं भी बॉडी पेन है, हेडेक हो रहा है तो एंटीबायोटिक आप लोग खा लेते हो, या फिर एंटी फंगल खाते हो, अगर आप लोग को फंगल इन्फेक्शन वगैरह होता है तो anti fungal disease, anti fungal आप मेडिसिन खाते हो, एंटीवायरल है, एंटी मलेरियल है, और, अ, ये आपका जो है एंथेलमिन एल्थेलमिंथिक्स है ओके तो ये सारी चीज़ आप लोग जो है कंज्यूम करते हो और इसके कारण क्या होता है कि हमारे बॉडी में जो इस तरीके के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो अपने नेचर को चेंज कर लेते हैं, तब जाकर जो है इसको एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस कहते हैं। और फिर उसके बाद आपको क्या होगा कि जो आपका रेगुलर मेडिसिन चल रहा था वो मेडिसिन आपका रिप्लेस करके थोड़ा हाई डोज के मेडिसिन देना होगा। तो इससे क्या होगा कि मेडिसिन जो है वो इनइफेक्टिव हो जाता है, इन्फेक्शन जो है हमारे बॉडी में रहता ही है और इससे जो है ना दूसरे को भी ये स्प्रेड होने में ज़्यादा से ज़्यादा रिस्क होता है। एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस की बात करें तो ये नेचुरली होता है ओवर द टाइम, ऐसा नहीं है कि आप लोग कुछ कर रहे हो या कुछ हो रहा है। ये मैं बोली ना, कुछ समय के बाद किसी लोगों में पाँच साल में ही उस मेडिसिन को लेकर असर खत्म हो जाता है, किसी लोगों में दस पंद्रह बीस साल तक भी वो मेडिसिन का जो है ना असर रहता है, उसके बाद ख़त्म हो जाता है। तो ये क्या होता है, यूजुअली ये आपका जेनेटिक चेंजेस के कारण होता है। तो जो मिसयूज़ या फिर ओवर यूज़ होता है एंटी माइक्रोबियल का, ये इस प्रोसेस को कहीं ना कहीं जो है एक्सेलरेट कर देता है। मैं क्या बोल रही हूँ कि जब भी आपको कॉमन कोल्ड होता है, थोड़ी सी आपको हेडेक हो गई, फीवर हो गई, तो आप सोचते हो कि चलो यार पैरासीटामोल खा लेता हूँ, कालपोल खा लेता हूँ, डोलो खा लेता हूँ, ठीक हो जाएगा, है कि नहीं? आप लोग खुद से ही डॉक्टर बन जाते हो, ठीक है, कुछ समय के लिए ये ठीक भी लगता है, लेकिन अगर आपको फीवर कुछ ज़्यादा समय समय लंबे समय तक, यानी कि तीन चार दिन तक अगर आपके फीवर अप्स एंड डाउन बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो फिर आपको उसके लिए जो है ना मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब ये एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस होता क्यों है, इसके पीछे रीज़न समझना ज़रूरी है, तभी आप लोग जो है इस तरीके की हरकत करते हो या फिर आगे करोगे तो नहीं करोगे, ठीक है। तो पहला है कि inappropriate use of medicine. Medicine की जो एक प्रॉपर डोज होती है, जैसे आप कभी भी डॉक्टर के पास जाकर अपनी चेकअप कराते हो ना, तो वो आपको बताते होंगे कि दस दिन तक आपको जो है ना सुबह शाम ये मेडिसिन लेना है। इस तरीके से जो है डॉक्टर आपको एक सर्टेन डोज ऑफ मेडिसिन का जो है ना वो आपको बताते हैं। जैसे आप लोग को फीवर होती है ना, तो फीवर के लिए वो आपको पैरासीटामोल देंगे, इसके साथ कुछ एंटीबायोटिक्स भी देंगे जिससे कि आपका फीवर जो है वो जल्दी रिपीट ना हो, और साथ ही एक सर्टेन डेज़ का कोर्सेज देंगे, यानी कि सिक्स डेज़ जो है आपको खाना है। लेकिन हम लोग इतने बुद्धिमान हैं कि हम लोग क्या करते हैं कि तीन दिन में एकदम चंगे हो जाते हैं और उसके बाद मेडिसिन गया तेल लेने के लिए, है कि नहीं? यही काम नॉर्मल है, 99% लोग करते हैं। अब भाई डॉक्टर लोग को एक्सक्लूड करके रखिए क्योंकि वो लोग जानते हैं तो वो लोग करते हैं, लेकिन हम लोग तो बेसिकली यही काम करते हैं। इवन टीबी के जो पेशेंट होते हैं उनको कहा जाता है कि सिक्स मंथ तक आपको कंटिन्यूस जो है मेडिसिन लेनी है, बट टीबी के पेशेंट जैसे ही थोड़ा सा ठीक फील करते हैं तो वो लोग दो महीने तीन महीने के बाद जो है मेडिसिन लेना बंद कर देते हैं। लेकिन मेडिसिन लेना क्यों इतने इतने लंबे समय तक हम लोग को क्यों लेना चाहिए, उसका एक आपका जो सर्टेन कोर्स होता है, हर एक मेडिसिन का कोर्स होता है। कोई भी ऐसा ज़िंदगी में मेडिसिन नहीं बना है जिसका कोर्स ही नहीं है, तो उस कोर्स को हम लोग को फॉलो करना चाहिए। क्योंकि क्या होता है कि दो तीन दिन तक आप खाए हो, आपके बॉडी में जो भी बैक्टीरिया है, वायरस है, फंजाई है, वो मरते नहीं है, वो बेहोश होते हैं। ये बात आप लोगों को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो बेहोश हो रहे हैं और फिर उसके बाद जो है वो कुछ समय के बाद जब आप मेडिसिन छोड़ देते हो आधे दिन में, जैसे छः दिन आपको खाना है लेकिन आप तीन दिन तक खाए हो, तो इसमें आपने जो है पूरे बैक्टीरिया को जड़ से नहीं मारा, उसमें आपने जो भी आपके बॉडी में जो बैक्टीरिया है वो बस बेहोश हो गया for short period of time. फिर उसके बाद जो है आप खाना खाओगे, हेल्दी खाना दोगे, वो आपके सेल को खाएंगे, टिश्यूज़ को खाएंगे, उसके बाद वो फिर से ज़िंदा हो जाएंगे और फिर से आपकी जो है तबीयत ख़राब हो जाएगी। तो वो आपकी बॉडी में फिर ज़िंदा होगा, फिर आपको परेशान करेगा। फिर अगले टाइम आप क्या करोगे, दो दिन का मेडिसिन खाओगे, तीन दिन का मेडिसिन खाओगे, चंगे हो गए, फिर छोड़ दिए, फिर वो बेहोश हो गया। तो बैक्टीरिया, फंजाई, बैक या फिर वायरस जो भी हमारे बॉडी में होता है ना, उसके लिए एक सर्टेन कोर्स ऑफ मेडिसिन का टाइम होता है जिसको हम लोग को खाना चाहिए, जिससे कि वो जड़ से मर जाए, है कि नहीं। इस पे ध्यान दीजिए, ये एक बेसिक है। तो इनअप्रोप्रिएट यूज़ ऑफ मेडिसिन होता है। समटाइम्स आपको ओवर यूज़ देखने को मिलेगा कि एक दिन में आपको सुबह और शाम दो बार ही पैरासीटामोल खाना चाहिए, बट लोग क्या करते हैं कि चार चार बार खा लेते हैं, जब फीवर आ रहा है तुरंत कुछ खाए और खा के फिर सो गए। तो ये काम नहीं करना, ओवर यूज़ होता है या फिर अंडर यूज़ भी होता है। जैसे कि हम लोग देखते हैं कुछ लोग इतने लेजी होते हैं कि दो टाइम की जगह एक टाइम ही एक दिन में खाते हैं। मिसयूज़ भी होता है मेडिसिन का, नो डाउट। आप लोग देखो एंटीबायोटिक है, पैर दर्द हो रहा है एंटीबायोटिक खा लिए, सर दर्द हो रहा है एंटीबायोटिक खा लिए। Don't do this kind of things. Antibiotic का बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट होता है, तो आपके बॉडी में कहीं ना कहीं वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, आज नहीं तो कल। तो ये सबसे पहला रीज़न है एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस का। सेकेंड है कि क्वालिटी मेडिसिन की कमी है हमारे यहाँ। अब हम लोग के यहाँ आप देखते हो कि हमारे यहाँ गरीबी बहुत ज़्यादा है और हमारे यहाँ जो मेडिसिन अवेलेबल होती है वो उन लार्ज पॉपुलेशन को देखकर होती है। ऑब्वियसली ये होना भी चाहिए। सिप्ला की ऐसे भी नहीं है, आपको महंगी से महंगी मेडिसिन भी देखने को मिलेगी, सिप्ला की मेडिसिन भी अवेलेबल है, लेकिन क्वालिटी आपको उस तरीके का नहीं देखने को मिलेगा। तो ये भी कहीं ना कहीं एक प्रॉब्लम है कि क्वालिटी जो है ना वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है हमारे कंट्री में मेडिसिन का। थर्ड है यहाँ पे एनिमल हस्बेंड्री, यानी कि आप देखोगे जो सब थेरापोटिक जो डोजेस होता है एंटीबायोटिक का, वो एनिमल रियरिंग में भी यूज़ होता है, जिससे क्या होगा कि उनको डिजीज़ प्रिवेंट करने में या फिर उनके ग्रोथ को प्रमोट करने में जो है ना वो ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प होता है। इससे क्या है कि रेसिस्टेंस माइक्रोस्कोप जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है उस वो आपके पैदा हो जाते हैं और उससे क्या होता है एनिमल से ये जो ट्रांसमिट होता है वो ह्यूमंस में होता है। आप लोग देखे होंगे कोलिस्टीन है एक जो आ, आपका दिया जाता है एनिमल्स को कि उनकी समय से पहले ग्रोथ हो, और मिल्क प्रोडक्शन के लिए भी दिया जाता है। कौन सी एक ड्रग से मैं भूल रही हूँ, मिल्क प्रोडक्शन के लिए कि एनिमल्स में ज़्यादा से ज़्यादा मिल्क प्रोडक्शन हो और समय से पहले हो, तो उसलिए भी वो दिया जाता है। तो वो सारे जो ड्रग्स होते हैं ना उसको देने से क्या होता है कि एनिमल्स में इस तरीके का जो है ना एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस हो जाता है और उससे कहीं ना कहीं जो है वो मिल्क हम लोग कंज्यूम कर रहे हैं और कहीं ना कहीं एनिमल्स की मीट भी हम लोग कंज्यूम करते हैं, तो वो सारी चीज़ें हमारे बॉडी में भी ट्रांसफ़र हो रही है। तो जूनोटिक डिजीज़ इसको कहते हैं, जो disease animal to human being में ट्रांसमिट होती है। फोर्थ रीज़न इज़ दैट कि पुअर इन्फेक्शंस जो प्रिवेंशन और कंट्रोल है, इससे क्या होगा कि जो हमारे ड्रग रेसिस्टेंस इन्फेक्शन है उसकी स्प्रेड और ज़्यादा बढ़ सकती है। जितने भी हॉस्पिटलाइज्ड पेशेंट है ना वो यहाँ पे मेन रिजर्वॉयर होते हैं ये सारे रेसिस्टेंस माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के। तो यहाँ पे पुअर इन्फेक्शन प्रिवेंशन भी है कि सही तरीके से जो इन्फेक्शन हो गया उसको सही तरीके से कंट्रोल भी नहीं कर पा रहे, सही तरीके से प्रिवेंट नहीं कर पा रहे, तो उसके कारण क्या होता है कि अगल बगल के जितने भी लोग हैं ना उनमें वो ट्रांसमिट हो सकता है। वीक सर्वेलेंस सिस्टम है, यानी कि हमारे यहाँ ये चीज़ें पता है, हम लोग इस टॉपिक पे अब ना जाने कब से बात कर रहे हैं, जब से मैं स्टार्ट की हूँ आप लोग को पढ़ाना तब से मुझे लग रहा है कि एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस एक ऐसा टॉपिक कॉमन देखने को मिलता है साइंस एंड टेक में जो कि हर बार हम लोग डिस्कस करते हैं। तो ये क्या है ना कि सर्वेलेंस सही तरीके से नहीं हो रहा है, पता नहीं चल पा रहा है, लोग इसको चेकआउट नहीं करते हैं कि कहाँ पे किस तरीके से जो है लोगों को जानवरों में किस तरीके का मेडिसिन दिया जा रहा है और उनको क्या डोजेस वगैरह दिया जा रहा है, ठीक है। तो ये रेसिस्टेंस हो रहा है। So these are the some reasons behind कि आज के डेट में हम लोग का एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस जैसी चीज़ें देखने को मिल रही है।
लेकिन ये कंसर्न तो है भाई, हम लोग हर एक महीने इसको डिस्कस करते हैं या फिर एक महीने मिस भी हो जाए तो नेक्स्ट महीने ज़रूर डिस्कस करते हैं, यानी कि कंसर्न तो है, लोग इसके बारे में बात करते हैं, हौ हल्ला करते हैं, लेकिन काम नहीं करते। तो ये इतना कंसर्न में क्यों है ये समझना ज़रूरी है। न्यू रेसिस्टेंस मैकेनिज्म जो है वो निकल कर आ रहा है और ये ग्लोबली आपका स्प्रेड हो रहा है। आप देखोगे कि हमारे जो कॉमन इन्फेक्शन डिजीज़ को जो ट्रीट करने का फंडा था ना, वो कहीं ना कहीं थ्रेट हो रहा है। अब आप समझिए, जहाँ पे आपको कॉमन कफ एंड कोल्ड होता था, आप पैरासीटामोल लेकर चंगे हो जाते थे, लेकिन आज की डेट में वो मेडिसिन आपको असर ही नहीं करे। और कितनी सस्ती मिलती है पैरासीटामोल, अगर उसी की जगह आपको जो है चार रुपये की मेडिसिन की जगह आपको चालीस रुपये भी खर्च करना पड़े तो वो आपके आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर हो रही है, यानी कि आपकी जेब से वो कट रहा है पैसा, आपकी जेब से वो खर्च हो रहे हैं। कहीं ना कहीं आपको ये तकलीफ होगा कि क्या यार कल जो है चार रुपये में काम बन जाता था, आज चालीस रुपये खर्च करना पड़ रहा है। तो तो यही बात है कि ये इससे क्या होगा ना कि आपकी जो लाइफस्टाइल है उसमें भी कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होगा और इससे जो है आपके लंबे समय तक इलनेस भी हो सकता है, डिसेबिलिटी भी हो सकती है, डेथ भी हो सकता है। क्या गारंटी है कि आप दूसरे मेडिसिन ले रहे हो तो वो आपके बॉडी में वो काम करेगा ही, उसका जो है सूट करेगा ही। तो ये एक तरीके का जो है कंसर्न निकल कर आ रहा है। अब सेकेंड रीज़न ये देखते हैं कि यहाँ पे जो ग्रोइंग लिस्ट ऑफ इन्फेक्शन है, जैसे कि आप यहाँ पे देखो निमोनिया हो गया, टीबी हो गया, ब्लड पॉइजनिंग हो रहा है, गोनोरिया हो रहा है, ये सब बहुत ज़्यादा हार्ड हो गया और समटाइम्स इम्पॉसिबल हो जाता है ना कि इसको एंटीबायोटिक से आप ट्रीट कर सको। एंटीबायोटिक से ये सारे जो डिजीज़ है ना आज के डेट में बहुत ही लेस इफेक्टिव है और ट्रीटमेंट भी नहीं हो रहा है, क्योंकि एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस है, हाई डोजेज ऑफ मेडिसिन की ज़रूरत है। समटाइम्स ये देखने को मिलता है कि बिना इफेक्टिव जो एंटी माइक्रोबियल है प्रिवेंशन और ट्रीटमेंट ऑफ इन्फेक्शन के लिए मेडिकल प्रोसीजर और जो मेडिकल आपका जो मेजर सर्जरी है ना वो बहुत ज़्यादा रिस्क हो जाता है। रिस्क इन द सेंस कि आपका मेडिसिन अगर आपके बॉडी में आ, काम नहीं कर पा रहा है तो इसके लिए क्या है कि आपको जो है सर्जरी के लिए जाना पड़ता है और सर्जरी क्या होता है कि मोस्ट ऑफ द टाइम्स जो है आपको देखने को मिलेगा कि वो सक्सेसफुल नहीं हो पाते हैं। तो दैट्स वाई जो है ये भी आपकी जो है हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से रिस्क हो जा रहा है। एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस की बात करें तो यहाँ पे आपका हेल्थ केयर का जो कॉस्ट है ना वो बढ़ते जा रहा है। अभी मैं क्या बोलूँ बोली कि चार रुपये का जो आपके पैरासीटामोल से जो आपकी स्थिति ठीक हो जा रही थी, आज की डेट में आपको चालीस रुपया खर्च करना पड़ रहा है। इट मीन्स कि क्या हो रहा है कि कॉस्ट जो है आपके हेल्थ केयर का और बढ़ते जा रहा है, है कि नहीं। साथ ही साथ जो है आपको ज़्यादा टाइम तक लंबे, अगर कोई और बड़ी बड़ी बीमारी है जैसे टीबी वगैरह है तो आपको ज़्यादा लंबे समय तक हॉस्पिटल में रहना पड़ेगा। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे इंटेंसिव केयर लेना पड़ता है। तो आपको पता है कि हॉस्पिटल के जब आप एक दिन में स्टार्ट करते हो रहना तो जो चार्जेस होती है वहाँ की वो कैसे बढ़ते जाती है, तो ये है। उसके बाद एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस की बात करूँ तो यहाँ पे मिलेनियम डेवलपमेंट जो गोल है उसको गेन करने में काफ़ी ज़्यादा रिस्क देखने को मिलेगा। आज के डेट में जो हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल देखते हैं जिसका 2015 से 2030 तक का टारगेट है, वही इससे पहले मिलेनियम डेवलपमेंट गोल था, तो इसको भी अचीव करने में काफ़ी ज़्यादा रिस्क है। इंडेंजर्ड है कि इसको तो हम लोग इसके गोल को अचीव नहीं कर पा रहे हैं तो हम लोग कैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव कर पाएंगे। So these are the some concern है जिसके कारण एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस के ऊपर आपका हमेशा आपको डिस्कस एंड डिबेट देखने को मिलेगा। अब देखते हैं, ऐसा तो नहीं है कि ये इतना बड़ा मुद्दा है तो इसके लिए कुछ काम नहीं किया जा रहा है। कुछ काम तो किया जा रहा है और एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस को एड्रेस करने के लिए डब्ल्यू एच ओ के द्वारा काफ़ी ज़्यादा जो है आपका इनिशिएटिव भी लिया गया है। सबसे पहला इनिशिएटिव है GLASS. GLASS stands for global anti microbial resistance surveillance system, यानी कि यहाँ पे एक स्टैंडर्ड अप्रोच लिया जाएगा जिसको कि सपोर्ट करना है कि कैसे कलेक्ट करे, कैसे एनालाइज करे, कैसे डेटा को शेयर करे जो भी एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस के है, और ये आपका जो काम किया जाएगा ग्लोबल लेवल पर काम किया जाएगा। सेकेंड इज़ कि अवेयर टूल है। अवेयर टूल का एम यही है कि यहाँ पे पॉलिसी मेकर को सही तरीके से गाइड करना है, हेल्थ वर्कर्स को सही तरीके से गाइड करना है कि एंटीबायोटिक को जो है ना कैसे इस्तेमाल किया जाए और कैसे मोर इफेक्टिवली जो है इस्तेमाल किया जाए। इसको अगर हम लोग देखें तो थ्री कैटेगरीज में जो है क्लासीफाई किया गया है। अवेयर टूल के अंदर क्या क्या है कि एसेस होना चाहिए, यानी कि एंटीबायोटिक जो आप लोग इस्तेमाल कर रहे हो मोस्ट कॉमन और जो सीरियस इन्फेक्शन है उसको ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जा सकता है। वॉच करना है कि एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक जो है ना वो हेल्थ केयर सिस्टम में सारे टाइम में आपका अवेलेबल होना चाहिए। थर्ड है कि रिजर्व, यानी कि एंटीबायोटिक जो आपका यूज़ किया जा रहा है उसको यहाँ पे प्रिजर्व करके भी रखना चाहिए और सिर्फ लास्ट रिसॉर्ट में ही आपको इस्तेमाल करना चाहिए। प्लीज़ आप लोग भी इस चीज़ को ध्यान रखिए कि अगर आप लोग जैसे, अ, बाहर रह के, घर से बाहर रहकर आप लोग पढ़ाई करते हो तो घंटे घंटों आप लोग पढ़ाई करते होंगे तो आप लोग को हेडेक होता होगा या फिर नींद पूरी नहीं होने से बॉडी में बहुत ज़्यादा पेन भी होता है, आप लोग फ्री फील नहीं करते हो तो आप लोग प्रेफर करते हो कि किसी भी तरीके से एंटीबायोटिक ले लेते हैं और फिर उसके बाद जो है अपना काम बनते रहेगा। But please don't compromise with your health, कभी भी आपको नहीं कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहिए। एज वेल एज मैं ये भी कहती हूँ कि, अ, अ, पढ़ाई से भी कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। बट हेल्थ का आपके पास सोल्यूशन है कि आप अच्छी नींद लीजिए, एक दिन में कम से कम आठ घंटे तो सोइए, कम से कम अगर बोले तो सात घंटे सोइए, लेकिन आठ घंटे मैक्सिमम हो गया, ज़रूर सो लीजिए। उससे आपकी बॉडी की भी फंक्शन सही रहती है, आपको इस तरीके का कभी प्रॉब्लम नहीं होगा कि हेडेक हो रही है, बॉडी पेन हो रही है या फिर सो एंड फोर्थ जितने भी रीज़न होते हैं। तो इस चीज़ को आप लोग को ध्यान रखना है कि लास्ट रिसोर्ट में जब कुछ नहीं आपका काम कर रहा है तब एंटीबायोटिक लेने की सलाह दी जाती है, ठीक है। तो ये सेकंड यहाँ पे आपको देखने को मिला। थर्ड बात करें तो यहाँ पे जी आर ए डी पी है, यानी कि global antibiotic research and development partnership है। इसमें आपके रिसर्च और जो डेवलपमेंट है उसको इंकरेज किया जाएगा, वो भी पी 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 मॉडल में, यानी कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के साथ। नेक्स्ट है यहाँ पे कि इंटीग्रेसी कोऑर्डिनेशन ग्रुप है, वो भी एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस में। ये आपका यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी सेक्रेटरी जो जनरल है उसके द्वारा इस्टेब्लिश किया गया कि कैसे कोऑर्डिनेशन को इम्प्रूव करना है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के बीच में, साथ ही साथ एक ग्लोबल एक्शन अच्छा खासा निकल कर आना चाहिए। नेक्स्ट है ग्लोबल एक्शन प्लान। इसका एम है कि इंश्योर करना है प्रिवेंशन और इन्फेक्शियस डिजीज़ जो है ना उसको ट्रीट करना है, वो भी अच्छे तरीके से और इफेक्टिव मेडिसिन के साथ। सो ये सारे कुछ इनिशिएटिव है। फर्स्ट है ग्लास, जो कि ग्लोबल लेवल में आपको देखने को मिलेगा कि एक स्टैंडर्ड अप्रोच लेकर चलना है। सेकंड है यहाँ पे अवेयर टूल है जिसमें एस एस वॉच और आपका यहाँ पे रिजर्व है। थर्ड है यहाँ पे आपका जी आर ए डी पी और फोर्थ है यहाँ पे इंटीग्रेसी कोऑर्डिनेशन ग्रुप और anti microbial resistance and fifth one is global action plan. Six one is one health approach. इसके ऊपर मार्च मंथ के जो हम लोग CURRENT AFFAIRS पढ़े थे वन हेल्थ अप्रोच में हम लोग सारी चीज़ें बहुत अच्छे से डिटेल में देखे थे। इसमें क्या है कि बेस्ट प्रैक्टिस यहाँ पे प्रमोट करना है कि कैसे जो है ना एंटीबायोटिक जो रेसिस्टेंस है उसका स्प्रेड जो बढ़ते जा रहा है उसको कैसे रोकना है और इमरजेंसी को कैसे जो है यहाँ पे अवॉइड करना है। तो यहाँ पे अच्छे तरीके से ऑप्टिमल यूज़ होना चाहिए एंटीबायोटिक्स का, और एंटीबायोटिक्स सिर्फ ह्यूमन बॉडी में ही नहीं, एंटीबायोटिक्स आपका एनिमल्स के ऊपर भी यूज़ करने की बात की जा रही है। तो सही तरीके से यूज़ हो, कम से कम यूज़ हो और एकदम से लास्ट रिसोर्ट में यूज़ किया जाए, ये इसका मेन रीज़न है। डब्ल्यू एच ओ की अगर रिकमेंडेशन स्टेप देखें कि कैसे हम लोग एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस को जो है प्रिवेंट कर पाएंगे और कैसे कंट्रोल कर पाएंगे, तो इसके ऊपर हम लोग बात करते हैं। सबसे पहला इनका इंडिविजुअल के लिए कहा गया है, जैसे कि अभी मैं बता रही थी कि इंडिविजुअल के लिए कहा गया है कि एंटीबायोटिक्स अगर आप लोग यूज़ करते हो तो ये कुछ हेल्थ प्रोफेशनल के द्वारा सर्टिफाइड किया जाना चाहिए। आपको जो है सर्टिफाइड जो हेल्थ प्रोफेशनल है उनके द्वारा अगर आपको प्रिस्क्राइब किया जा रहा है तभी आप इस तरीके के एंटीबायोटिक यूज़ कर सकते हो, ठीक है। साथ ही साथ जो है ना पॉलिसी मेकर्स के लिए अगर देखें तो उनको इंश्योर करना है कि नेशनल एक्शन प्लान क्या-क्या है, सर्वेलेंस को इंप्रूव करने की ज़रूरत है कि एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस इन्फेक्शंस क्या-क्या हो रहे हैं, इन्फॉर्मेशन अवेलेबल होना चाहिए जिससे कि जो एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस का जो इम्पैक्ट है वो लोगों तक पता चल सके। हेल्थ केयर इंडस्ट्री के बारे में बात करें तो इसमें क्या है कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट में इन्वेस्ट कर सकते हैं, वो भी न्यू एंटीबायोटिक्स के लिए, वैक्सीन्स के लिए, डायग्नोस्टिक्स के लिए या फिर अदर टूल्स के लिए। एग्रीकल्चर सेक्टर्स की बात करें तो यहाँ पे एनिमल्स को वैक्सीनेट किया जाता है जिससे कि जो एंटीबायोटिक की ज़रूरत है वो यहाँ पे कम हो सके, और बायो सिक्योरिटी को हम लोग को इम्प्रूव करना चाहिए, इन्फेक्शंस को प्रिवेंट करना है, और ये कैसे कर सकते हैं हम लोग हाइजीन और एनिमल वेलफेयर को बढ़ाकर। तो ये सारी कुछ यहाँ पे आपका रिकमेंडेशन दिया गया हर एक लेवल में, इंडिविजुअल लेवल में, पॉलिसी मेकर्स के लिए, हेल्थ केयर इंडस्ट्रीज़ के लिए और साथ ही साथ एग्रीकल्चर सेक्टर्स के लिए। तो ये सारी चीज़ें आप लोग को भी पता होना चाहिए। अब हम लोग इंडिया की मेन बात करते हैं कि इंडिया में कैसा सिचुएशन है इस एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस का। तो एक स्टडी के द्वारा ये पब्लिश किया गया है और स्टडी जो यहाँ पे Indian Council of Medical Research है उनके द्वारा ये बताया गया है कि एंटीबायोटिक जो रेसिस्टेंट ऑर्गेनिजम्स हैं हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक में वो two out of every three persons को देखने को मिलता है। अगर इसको टेस्ट किया जाए तो ये आपका निकल कर आता है कि एंटीबायो एंटी माइक्रोबियल जो आपका एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस ऑर्गेनिजम्स में जो है ना ये आपका हर एक तीन इंसान में से दो इंसान में देखने को मिलता है और ये एक स्टडी के द्वारा ही निकल कर आया है। ये आपका बेस्ड है कैसे, तो स्टूल सैंपल के ऊपर जो कि 207 इंडिविजुअल का लिया गया था और इसमें आप देखोगे कि एंटी, यहाँ पे जो एंटीबायोटिक है ना वो फॉर एटलीस्ट एक मंथ तक लिया जाता है, जो कि आप लोग देखोगे कि किसी क्रॉनिक इलनेस के लिए जो है ये सफ़र नहीं हो रहे हैं तब यहाँ पे लिया जा रहा है। सो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे आपका जो सैंपल लिया गया है ये 207 इंडिविजुअल का लिया गया है, जो कि एक मंथ से वो यहाँ पे एंटीबायोटिक भी नहीं लिए है और उनको कोई एक, एक इस तरीके का क्रॉनिक इलनेस नहीं है, तब भी इसमें 207 पीपल्स में से आप देखोगे कि हर तीन में से एक दो पीपल्स में जो है ना इस तरीके का एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस देखने को मिल रहा है। अगर 2017 की स्क्रॉपिंग रिपोर्ट के हिसाब से देखें जो कि एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस का था, तो इसमें ये बताया जा रहा है कि इनके जो बैक्टीरियाज होते हैं एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस के बैक्टीरिया और उनके जो जिन है ना, ये आपको डिफरेंट वाटर सोर्स में भी देखने को मिलेगा। मेजर जो सोर्सेज है वो फार्मास्यूटिकल वेस्ट वाटर होते हैं, हॉस्पिटल इफ्लुएंट होता है जो कि यहाँ पे आपका नियर बाय जो वाटर बॉडीज़ होते हैं, जैसे आप कोई भी हॉस्पिटल इंडस्ट्रीज़ देखते हो उसके अगल बगल अगर कोई भी रिवर वाटर है ना, तो आप समझ जाओ कि उनसे निकलने वाला जो कचरा है, यानी कि हॉस्पिटल से निकलने वाला जो कचरा है, आपके जो इंडस्ट्री से निकलने वाले जो कचरे वो कहाँ आपका जाता है, तो वो सीधे जो है इस तरीके के रिवर बॉडीज़ में चला जाता है बिना ट्रीटमेंट के। तो आप समझ सकते हो कि रिवर बॉडीज़ में इस तरीके का जा रहा है, उसको जो है फिश कंज्यूम करते हैं, उस फिश को हम लोग कंज्यूम करते हैं, तो इसलिए इस तरीके की चीज़ें जो है हमारे बॉडी में डायरेक्टली यहाँ से निकल कर आ रहा है। क्या क्या इंडिया में स्टेप्स लिया जा रहा है ये आप लोग को पता होना चाहिए। सबसे पहला है कि national anti microbial resistance research और सर्वेलेंस नेटवर्क है, जिससे कि हमारा जो एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस का जो सर्वेलेंस है उसको और ज़्यादा स्ट्रेंथन करना है, जिसमें कि नेशनल डेटा जो है उसको कंपाइल करके डिफरेंट डिफरेंट हेल्थ केयर का। सेकंड है कि नेशनल एक्शन प्लान है जिसके थ्रू हम लोग एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस को कॉम्बैट कर सकते हैं। इसका एम है कि हम लोग को इमरजेंसी को समझना होगा, स्प्रेड फैक्टर्स ये सारी चीज़ों को समझना होगा, जिसके कारण एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस जो है इन्फ्लुएंस हो रहा है। रेड लाइन कंपेन जो है वो भी एंटी एंटीबायोटिक पैकेजेस पैकेजिंग के लिए, जिससे कि जो ओवर द काउंटर सेल है वो कर्व हो सके, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों पे ध्यान देना ज़रूरी है और हमारे इंडिया में क्या यहाँ पे आप लोग सिचुएशंस देख रहे हो वो बेटर तरीके से आप लोग को पता चल गया। तो आई थिंक कि this is one of the best article for anti microbial resistance and I hope कि आपको समझ में आया होगा कि एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस क्या है, इंडिया में क्या हालत है, साथ ही साथ आपका जो है कंसर्न में क्यों है और ये इसका रीज़न क्या है, ये सारी चीज़ें आपको पता चल गया, ठीक है। देखिए यही सारी है बातें हैं कि अगर आप लोग इसको अच्छे तरीके से पढ़ोगे तो अपने जो रियल लाइफ है उसमें भी आप लोग डे टू डे लाइफ में भी इसको इम्प्लीमेंट कर पाओगे, ठीक है। Coming to the next article that is patent pools. तो व्हाट इज़ दिस? न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि इंटरनेशनल साइंस के कोलेबोरेशंस जो है वो यहाँ पे आया है कोविड नाइन्टीन कि यहाँ पे एक पेटेंट पूलिंग को लेकर डिस्कशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि आपको पता है कि वैक्सीन की जो आ, आपकी जो डेवलप करने की जो कैपेसिटी है वो सारे कंट्रीज़ जो है होड़ में लग गए हैं कि वैक्सीन डेवलप करेंगे, लेकिन पेटेंट को लेकर यहाँ बहुत बड़ा बात हो रहा है। तो आइए आगे देख लेते हैं। रिसेंटली कोस्टा रिका जो है उनके द्वारा सजेस्ट किया गया है कि जो राइट्स का पूलिंग है वो यहाँ पर डील करने के लिए इस पेंडेमिक को, और वो भी फ्री और मिनिमल और अफोर्डेबल लाइसेंस प्रोवाइड करना है, जिससे कि जो एफर्ट्स का आउटकम होगा ना वो यहाँ पे इंश्योर कर सके, और ये आपका जो है ना कंट्रीज़ के द्वारा इस्तेमाल किया जाएगा वो भी लिमिटेड इकोनॉमिक रिसोर्सेज से, जिससे कि इस तरीके के प्रॉब्लम को हम लोग डील कर सकें। ये जो प्रपोजल है इसमें फुल सपोर्ट आपका रिसीव किया जा रहा है एक्सेप्ट यूएस और यूके को। मेन क्या होता है ना कि जैसे देखिए आज के डेट में जो आपका वैक्सीन यहाँ पे प्रोड्यूस होगा, वैक्सीन जो आपका यहाँ पे डेवलप होगा, नॉट प्रोड्यूस होगा, ये जो वैक्सीन आपका कोविड नाइन्टीन के लिए जो आपका डेवलप होगा, इसमें क्या है कि अगर मान लीजिए जैसे अभी रशिया ने स्पुतनिक नाम की, स्पुतनिक नाम के जो यहाँ पे वैक्सीन का उन्होंने दावा किया है कि वो वर्ल्ड के पहले ऐसे कंट्री है जिन्होंने वैक्सीन यहाँ पे डेवलप कर लिया है। तो इस, ये जो वैक्सीन है इनका पेटेंट का बात किया जाता है, यानी कि कोई भी अगर कंट्रीज़ पहली बार कोई पहली डिजीज़ के लिए, अगर न्यू डिजीज़ के लिए कोई भी वैक्सीन डेवलप करते या मेडिसिन डेवलप करते तो उनके पेटेंट की बात होती है। इट मीन्स कि उन्होंने अपना जितना भी इनपुट लगाया है उनको उस तरीके का आउटपुट चाहिए। वो इतना ज़्यादा अपना जो है दिन रात एक करके जो है वो यहाँ पर मेडिसिन बनाने में लग गए, वैक्सीन बनाने में लग गए, तो वो चाहते हैं कि उतना उनको रकम मिलना चाहिए। तो पेटेंट इन द सेंस कि यहाँ पे अब रशिया वाले क्या कर सकते हैं कि वो पूरी तरीके से अपने मन चाहे दाम में जो है ना इस मेडिसिन को बेच सकते हैं, वैक्सीन को बेच सकते हैं। और ऑब्वियस है कि आप लोग भी न्यूज़ में पढ़े होंगे कि कई करोड़ अरब जो है डिमांड किया गया है इस रशिया से कि वो इस वैक्सीन को दे। हालांकि उसमें हम लोग इंडिया नहीं है अभी तक, इंडिया के द्वारा इस तरीके का डिमांड नहीं किया गया। बट वही बात है कि आपको ये पता होना चाहिए ना कि डिफरेंट डिफरेंट जो है आपका यहाँ पे दिया जा रहा है। तो इससे क्या होता है ना कि ये जो आपका पेटेंट होता है, अब रशिया वाले क्या करेंगे कि अपने मन चाहे दाम में इसको बेचेंगे। पचास रुपये की ये वैक्सीन होगी लेकिन ये इसको फाइव थाउजेंड तक में भी बेच सकते हैं। ये इसका होता है पेटेंट, यानी कि इसमें कोई भी आपका जो है रोक टोक नहीं होता है। एक साल या दो साल के लिए यहाँ पे पेटेंट दिया जाएगा और इसका जेनरिक मेडिसिन ना बन सके, यानी कि इसी सेम कंपोजिशन में जो है आपके सस्ते दाम में मेडिसिन अवेलेबल नहीं हो, इसलिए पेटेंट देने की बात की जाती है। बट अलग जगह से ये भी कहा जाता है कि मान लीजिए कि हम लोग किसी मेडिसिन को, वैक्सीन को अगर ये इस पेंडेमिक के टाइम में, यानी कि आप देख रहे हो कितना महामारी है, कितना ज़्यादा ज़रूरी है, तो यहाँ पे अगर इस तरीके के कोरोना वायरस की वैक्सीन आती है और उसमें अगर पेटेंट दिया जाता है तो क्या सारे कंट्रीज़ इसको अवेल कर पाएंगे, क्या सारे लोग इसको अवेल कर पाएंगे? क्योंकि ऑल ओवर द वर्ल्ड में पॉवर्टी बहुत ज़्यादा है और सारे जो यहाँ पे मिडिल इनकम या फिर लो इनकम वाले कंट्रीज़ बहुत ज़्यादा है। तो क्या इसको सही दाम पे सही तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है? जैसे इसका पाँच हज़ार का दाम आप बोलोगे तो इसमें जितने भी डेवलप्ड कंट्रीज़ है वो आसानी से खरीद सकते हैं, लेकिन जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है वो नहीं खरीद पाएंगे ना, उनको तो कहीं ना कहीं जो है मनी की क्रंचेस है इस तरीके के कोविड नाइन्टीन सिचुएशन में। तो इसी पेटेंट पूलिंग की बात की जा रही है। तो आइए डिटेल में देख लेते हैं कि बात क्या है। अगर हम लोग यहाँ पे वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा देखें, जिसको वीपो कहते हैं, पेटेंट पूल को यहाँ पे डिफाइन किया गया है कि एक एग्रीमेंट है जो कि दो या दो से ज़्यादा पेटेंट होल्डर जो है उनको यहाँ पे दिया जाएगा, वो भी यहाँ पे लाइसेंसिंग के लिए कि वो अपने पेटेंट को जो है ना, means they are patent to one another and any third party for the purpose of sharing their intellectual property right. इसको इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट कहते हैं, यानी कि जैसे रशिया के द्वारा अभी जो मेडिसिन वैक्सीन लाया गया तो वो अपनी बुद्धिमत्ता का इस्तेमाल करके इस तरीके का जो है वो वैक्सीन डेवलप किए हैं, तो इसको उनका हक कहा जाता है कि ये उनका हक है कि वो यहाँ पे वैक्सीन को डेवलप किए हैं। तो यहाँ पे शेयरिंग की बात की जा रही है, एक एग्रीमेंट होगा पेटेंट पूल का, यानी कि दो और दो से ज़्यादा जो पेटेंट होल्डर होंगे ना उनको यहाँ पे लाइसेंस दिया जाएगा इस तरीके के पेटेंट का, ठीक है। थर्ड पार्टी भी होंगे जो कि यहाँ पे अपना शेयर कर पाएंगे, अगर वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के हिसाब से जो है उनको यहाँ पे जो है इस तरीके का पेटेंट दिया जाएगा। जैसे मान लीजिए कि रशिया है, यूएस है और इंडिया है, इन तीनों के द्वारा अगर यहाँ पे आपका वैक्सीन डेवलप कर लिया गया तो यहाँ पे इन तीनों के द्वारा जो है ना पेटेंट पूल होगा, यानी कि यहाँ पे जो पेटेंट दिया जाएगा वो तीनों कंट्रीज़ के साथ यहाँ पे शेयर किया जाएगा।
जनरली आप देखोगे जो पेटेंट पूल है वो यहाँ पे कॉम्प्लेक्स टेक्नोलॉजीज़ के लिए ही बनाया जाता है, जो कि आपका बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि प्रोडक्टिव टेक्निकल सॉल्यूशंस यहाँ पे प्रोवाइड कर सके, जैसे कि वैक्सीन वगैरह है। स्विंग मशीन कॉम्बिनेशन की बात करें जो कि 1857 का है, 1856 की है, ये कंसीडर किया जाता है कि फर्स्ट मॉडर्न पेटेंट पूल था यूएस में। और उसके बाद अगर हम लोग देखें कि पेटेंट पूलिंग स्ट्रक्चर्स जो है वो एक्टिवली डिस्कस किया जाता है और इसको कंसर्व किया गया है। जो 2002 में जो आपका सार्स आउटब्रेक था तो उस समय भी ये निकल कर आया था। 2005 में जो H one H five N one influenza outbreak हुआ था, एच वन एन वन जो 2009 में था, तो उस समय भी इस तरीके का पेटेंट पूल जो है आपका इस्तेमाल किया गया था। पेटेंट पूलिंग से क्या होता है ना कि यहाँ पे इनोवेशन इंश्योर होता है कि अगर कोई भी यहाँ पे कंट्रीज़ इनोवेट करना चाहे, यानी कि इस तरीके का वैक्सीन डेवलप करना चाहे तो वो डेवलप कर सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे बिटवीन कंपनीज यानी कि जैसे रशिया, यूएस और इंडिया एक साथ मिलकर जो है यहाँ पे इनोवेशन कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे ट्रांजैक्शन कॉस्ट भी कम होता है, बेटर प्रोसेस एफिशिएंसी होती है। जैसे कि आप समझ सकते हो कि रशिया जो है वो अपने हिसाब से जितना यहाँ पे अपना एफर्ट्स लगा सकते हैं, कॉस्ट लगा सकते हैं, तो वो आपका जो है डैट वुड भी वो आपका बहुत ज़्यादा होगा। लेकिन अगर यहाँ पे इंडिया, यूएस, जापान के साथ मिलकर अगर वो लोग काम करेंगे तो यहाँ पे जो आप देखोगे कि ट्रांजैक्शन कॉस्ट है वो यहाँ पे कम होगा। इंटरनेशनल स्टेप्स देखें कि यहाँ पे पेटेंट पूलिंग के लिए और क्या-क्या काम किया जा रहा है। तो सबसे पहला है कि सी टैप यानी कि जो कोविड नाइन्टीन टेक्नोलॉजी एक्सेस पूल है, ये आपका जो है यहाँ पे प्लेस होता है कमिटमेंट, जो कि यहाँ पे आपका एक solidarity call to action to voluntary share COVID nineteen health technologies में जो है इसके अंडर में आपका लिया जाता है, वो भी रिलेटेड नॉलेज, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी और डेटा को लेकर। G S G I S A I D है, इसमें क्या है कि rapid sharing of data promote किया जाता है। जितने भी यहाँ पे इन्फ्लुएंजा वायरसेस है ना, उससे जो भी डेटा है वो एक कंट्री दूसरे कंट्रीज़ के साथ जो है जल्दी से वो यहाँ पे डेटा को शेयर करेंगे। इसमें क्या होता है कि जेनेटिक सीक्वेंस होता है रिलेटेड यहाँ पे क्लिनिकल और एपिडेमियोलॉजिकल जो डेटा है, जो भी यहाँ पे ह्यूमन वायरस से रिलेटेड है या फिर ज्योग्राफिकल या फिर स्पेसिफिक आपका स्पेसीज स्पेसिफिक डेटा है, तो ये सारी चीज़ें शेयर भी किया जाता है। अगर हम लोग global initiative to sharing of all influenza data के हिसाब से देखें जो कि जून 2020 का था, तो यहाँ पे 49,781 जीनोम सीक्वेंस था कोविड नाइन्टीन वायरसेस का, जिसको कि शेयर किया गया है, वॉलेंट्री शेयर किया गया है और रिसर्चर्स के द्वारा जो ऑल ओवर द वर्ल्ड में है। तो यहाँ पे बात किया जा रहा है जीनोम सीक्वेंसिंग का। जीनोम सीक्वेंसिंग कहने का मतलब है कि जैसे कोई भी कोविड नाइन्टीन के पेशेंट है तो उनसे क्या किया जाएगा कि उनका जीन निकाला जाएगा, ठीक है, और उसके बाद क्या होगा कि उसमें कहीं ना कहीं जो है आपका मॉडिफाई किया जाएगा, क्योंकि ये भी तो हो सकता है ना कि एक जो वायरस है अगर अ-, उनके आगे चल के अगर उनके जो जनरेशन न्यू जनरेशन आते हैं तो इस तरीके के वायरस जो है और इस तरीके का जो प्रॉपर्टी है वो आपका जो है ट्रांसफ़र हो सकता है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में। तो इसको ट्रांसफ़र ना हो तो इसलिए इसमें क्या होता है कि जीन सीक्वेंस किया जाता है, जीन को यहाँ पे स्टडी की जाती है और साथ ही साथ जो यहाँ पे आपके, अ, जो बैड जीन होते हैं उसको यहाँ पे आपका मॉडिफाई भी किया जाता है, ठीक है।
मेडिसिन अगर हम लोग पेटेंट पूल की बात करें तो यहाँ पे क्या है कि डेवलपमेंट यानी कि जितने भी जेनरिक ड्रग्स है, चाहे वो एच एच I we का हो, ट्यूबरक्लोसिस का हो, हेपेटाइटिस सी का हो, ये इसको फैसिलिटेट किया जाएगा कि डेवलप करें और साथ ही साथ उनको अलाउ भी किया जाएगा कि वो अफोर्डेबल प्राइस में इसको सोल्ड भी कर सके, यानी कि यहाँ पे अफोर्डेबल प्राइस में आपको अवेलेबल होगा। जैसे अभी बता रही हूँ कि जैसे आपका रशिया का, रशिया की तरफ से ये आपका मेडिसिन आया तो एक वैक्सीन जो है वो फाइव थाउजेंड के अप्रॉक्स हो सकता है, लेकिन मानिए कि यही पेटेंट पूल हो तो चार कंट्री एक साथ मिलकर काम करें तो मे बी यहाँ पे वैक्सीन का दाम जो है वो फाइव हंड्रेड भी हो सकता है, है कि नहीं, ये भी बात है। एक ट्रिप्स एग्रीमेंट है जिसको trade related intellectual property regime भी कहते हैं। यहाँ पे कंट्रीज़ को अलाउ किया जाता है कि वो कंपलसरी लाइसेंस यहाँ पे कंपनीज़ को दे, जिसके थ्रू वो यहाँ पे पेटेंटेड प्रोडक्ट जो है जब इमरजेंसी का टाइम है तो उस समय वो प्रोड्यूस करें। नागोया प्रोटोकॉल भी आपको देखने को मिलेगा जो कि कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी के अंदर है। इसके अंदर अगर आर्टिकल टू ई के थ्रू देखें तो यहाँ पे इंटरप्रेट किया जाता है as including the genetic sequence, जिसमें कि जीनोम सीक्वेंसिंग इन्फॉर्मेशन भी इंक्लूड है, जो कि सारे जितने भी रिसर्च और डेवलपमेंट हो रहे हैं ना कोविड नाइन्टीन ट्रीटमेंट और प्रिवेंशन, उन देखने को मिलेगा। प्रोटोकॉल की भी ज़रूरत है जिससे कि यहाँ पे जितने भी पार्टीज है उससे कॉन्टैक्ट कर सके और कुछ ऑप्शन प्रोवाइड कर सके उनको एक्सेस एंड बेनिफिट शेयरिंग का, जब भी ये जेनेटिक रिसोर्सेज जो है आपका कमर्शियल पर्पज़ के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, ठीक है। तो ये सारी बातें हैं, ये इंटरनेशनल स्टेप्स है जो कि पेटेंट पूलिंग के लिए लिया जा रहा है, तो ये आपको पता होना चाहिए। इंडिया और पेटेंट पूलिंग की अगर बात करें तो पेटेंट पूलिंग का जो कॉन्सेप्ट इंडिया में आया है ना, ये बहुत ही ज़्यादा न्यू है और मेनली यहाँ पे फोकस किया जा रहा है कि कैसे अफोर्डेबल हेल्थ केयर का सॉल्यूशंस यहाँ पे लेकर आए, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है मेडिसिन आप देखते हो कि इतना ज़्यादा खर्चीले होते हैं, उसमें मेडिसिन इतने ज़्यादा महंगे होते हैं कि लोगों, लोग उसको अफोर्ड नहीं कर पाते। और इंडिया में क्या है कि गरीब पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, तो उसी को ध्यान में रखते हुए हमारे यहाँ जो है ना डेवलप हो पाते हैं इस तरीके के वैक्सीन भी। इंडिया का जो है खुद का यहाँ पे पेटेंट एक्ट है नाइनटीन सेवेंटी का, जो कि आप देखोगे कि यहाँ पे कोई भी प्रोविज़न नहीं रखा गया है कि जिससे कि हम लोग यहाँ पे पेटेंट पूल को फॉर्म कर सके। यहाँ पे इस कानून में, क्योंकि नाइनटीन सेवेंटी का कानून है, उस समय तो पेटेंट पूल जैसा कॉन्सेप्ट भी नहीं होगा इंडिया में <laughs> तो इसलिए इंडिया में इस तरीके का नहीं रखा गया और ना ही कोई गाइडलाइन दिया गया। लेकिन इंडियन पेटेंट एक्ट के थ्रू देखें तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा पेटेंट पूल जो है वो सेटअप किया जा सकता है, यानी कि कुछ इन्वेंशन को एक्वायर करके, कुछ पेटेंट को एक्वायर करके, जो भी ज़रूरत है पब्लिक इंटरेस्ट के लिए। अगर हम लोग देखें इंडिया में तो पेटेंट पूल जो है ना वो आपका देखा गया है रेस्ट्रिक्टिव प्रैक्टिस, यानी कि अगर हम लोग कंपटीशन एक्ट 2002 के तहत देखें तो ये एक तरीके का रेस्ट्रिक्टिव प्रैक्टिस है, इसको रोका जा रहा है, जो कि एंटी कॉम्पिटिटिव इन नेचर है। तो इसलिए यहाँ पे इंडिया में ये भी बात किया जाता है कि पेटेंट पूल को यहाँ पे नहीं रोका जाता। एंटी कॉम्पिटिटिव इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि मान लीजिए कि अगर सारे कंट्रीज़, अभी सारे कंट्रीज़ के बीच में ये बहुत ज़्यादा होड़ है कि कोई कौन मेडिसिन बनाएगा, कौन मेडिसिन बनाएगा, है कि नहीं। तो मान लीजिए कि रशिया अगर मेडिसिन बना रहा है, इंडिया अगर मेडिसिन बना रहा है, यूएस अगर मेडिसिन बना रहा है, तो इसमें बात यह है कि तीनों कंट्रीज़ के बीच में जो है ना कहीं ना कहीं कॉम्पिटिशन है। लेकिन अगर पेटेंट पूल हो गया तो पेटेंट पूल में कॉम्पिटिशन की बात कहाँ से आएगी? रशिया, इंडिया और यूएस तीनों मिलके तो है डेटा को शेयर कर रहे हैं और तीनों मिलके जो है ना यहाँ पे मेडिसिन को जो है डेवलप करने की काम कर रहे हैं, तो कॉम्पिटिशन नहीं है। तो दैट्स वाई इसको इंडिया में जो है अप्रिशिएट नहीं किया जाता है क्योंकि ये एंटी कॉम्पिटिशन इन नेचर है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। Coming to the third Third article which is again very important, plasma bank. News में इसलिए है क्योंकि इंडिया में फर्स्ट टाइम आप देखोगे कि दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा प्लाज्मा बैंक को लॉन्च किया गया है कोविड नाइन्टीन पेशेंट को ट्रीट करने के लिए। अब यहाँ पे पहले प्लाज्मा के बारे में समझिए कि व्हाट इज़ प्लाज्मा. प्लाज्मा एक लिक्विड पोर्शन होता है ब्लड का और ये येलो कलर का होता है, यानी कि जो ब्लड होता है उसी में आपका प्लाज्मा होता है और ये येलो कलर का होता है। 55% जो ब्लड है ना वो हमारा प्लाज्मा है, यानी कि आप समझ रहे हो कि ब्लड इतना ज़्यादा लिक्विड है तो इसमें 55% यानी कि मोर देन 50% जो है प्लाज्मा ही होता है और रिमेनिंग जो 45% है वो आरबीसी होता है, जिसके कारण हमारे खून जो है लाल दिखते हैं। डब्ल्यूबीसी होता है जिसके कारण जो है हमारे बॉडी में अगर कोई भी वायरस है ये सारी चीज़ें तो डिजीज़ से फाइट करने में मदद करता है। साथ ही प्लेटलेट्स है जो कि आपको प्लाज्मा में देखने को मिलेगा। तो पूरे बॉडी का आप लोग पूरे ब्लड का कंपोजिशन आप देख लिए कि ब्लड में क्या होता है कि मोर 55% आपका सबसे ज़्यादा प्लाज्मा होता है। उसके बाद जो है 45% में आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे आपका आरबीसी होता है, डब्ल्यूबीसी होता है और प्लेटलेट्स होता है। फाइन। प्लाज्मा आप देखोगे कि फोर इंपॉर्टेंट फंक्शंस हमारे बॉडी में करता है। सबसे पहला क्या है कि ब्लड प्रेशर को और वॉल्यूम को मेंटेन करता है। सेकंड क्या है कि ये जो है ना क्रिटिकल प्रोटीन सप्लाई करता है ब्लड क्लॉटिंग के लिए, इम्यूनिटी के लिए। थर्ड है कि जो इलेक्ट्रोलाइट्स है उसको कैरी करता है, जैसे कि सोडियम और पोटेशियम है हमारे मसल्स तक पहुंचाता है। साथ ही यहाँ पे जो है ना एक प्रॉपर पीएच बैलेंस जो हमारे बॉडी में होना चाहिए उसको मेंटेन करता है, जो कि हमारे सेल फंक्शंस में वो सपोर्ट है। तो ये, ये सारा काम जो है ना आपको प्लाज्मा का देखने को मिलेगा, जो कि इंपॉर्टेंट फंक्शन है। अब प्लाज्मा बैंक के बारे में बात करते हैं, क्योंकि प्लाज्मा आप समझ गए हो कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए प्लाज्मा बैंक बनाया गया है, तो इसके बारे में भी पता होना चाहिए। अब ये जो फैसिलिटी है ये आपका institute of liver biliary science में ये आपका सेटअप किया गया है और ये जो अवेलेबल होगा ये गवर्नमेंट को और प्राइवेट हॉस्पिटल को अवेलेबल होगा। प्लाज्मा बैंक फंक्शन की बात करें तो ये ब्लड बैंक ही जैसा काम करता है कि जब किसी भी पेशेंट को अगर ब्लड की ज़रूरत होती है, उसके बॉडी में ब्लड की कमी होती है ड्यू टू सम एक्सीडेंट या फिर कोई डिजीज़ के कारण, तो उनको ब्लड पहुंचाया जाता है। सेम यहाँ पे प्लाज्मा है, अगर किसी को भी प्लाज्मा चाहिए तो प्लाज्मा यहाँ पे पहुँचाया जाएगा। स्पेशली जो भी यहाँ पे कोविड नाइन्टीन से सफ़र कर रहे हैं तो उनको प्लाज्मा देने की यहाँ पे बात की जा रही है, क्योंकि आप देखे हो कि डॉक्टर के द्वारा एडवाइस किया जा रहा है प्लाज्मा थेरेपी के लिए, तो इसलिए यहाँ पे प्लाज्मा का जो है ना काम किया जा रहा है। ठीक है, तो इसलिए ये मेन फंक्शन आप लोग समझिएगा कि प्लाज्मा क्यों दिया जा रहा है। आइडिया जो है वो यहाँ पे प्लाज्मा को एक्सट्रैक्ट करने का, स्टोर करने का लोगों से, वो यहाँ पे क्या है ना कि ये रिकवर किया जा रहा है कोविड नाइन्टीन से। जैसे देखिए प्लाज्मा थेरेपी क्या होता है ये समझने का कोशिश कीजिए। मान लीजिए मुझे कोविड नाइन्टीन हो गया तो क्या होगा, कोविड नाइन्टीन हुआ और मैं, मैं जो है ना ठीक भी हो गई, तो मेरे अंदर क्या हो गया कि कोविड नाइन्टीन जैसे वायरस से लड़ने का जो है ना शक्ति है मेरे अंदर। अब शक्ति क्या है, यानी कि एंटीबॉडीज़ मेरे बॉडी में जो है वो डेवलप हो गया है, एंटीबॉडी मेरे अंदर जो है अच्छे से डेवलप हो चुका है। तो क्या करेंगे कि मैं अपना प्लाज्मा डोनेट कर दूंगी, ये जो 55% है उसमें से कुछ मैं डोनेट कर दूंगी। अब ये प्लाज्मा क्या होगा कि मान लीजिए कोई बी पर्सन है, उसको कोविड नाइन्टीन हो चुका है और उसके बॉडी में इस तरीके का जो है ना एंटीजेंस आपका नहीं प्रोड्यूस हो रहा है, एंटीबॉडी आपका प्रोड्यूस नहीं हो रहा है, जिसके कारण वो फाइट नहीं कर सकता। हमारे बॉडी में एंटीबॉडी अगर जैसे कोई वायरस इंटर होता है ना तो एंटीबॉडी हमारा डेवलप होता है। एंटीबॉडी के कारण क्या होता है कि हमारे डब्ल्यू एच ओ को ये ताकत मिल जाता है कि वो कोई भी तरीके की अगर वायरस है, बैक्टीरिया है, तो उसके अगेंस्ट में फाइट कर सके। तो ये बी पर्सन है, उसके अंदर जो है ना ये आपका जो प्लाज्मा मेरे द्वारा डोनेट किया गया है फिर उसके अंदर ये दिया जाएगा जिसके थ्रू कोविड नाइन्टीन से वो उनको ट्रीट किया जा सके। तो इस तरीके से जो है ना ये प्लाज्मा थेरेपी है जो कि इस्तेमाल किया जा रहा है। साथ ही दिल्ली में आप देखोगे कि यहाँ पे कॉन्वेलेसेंट प्लाज्मा थेरेपी भी यूज़ किया जा रहा है। एक तरीके का एक्सपेरिमेंट ट्रीटमेंट है जिसमें कि यहाँ पे डॉक्टर्स जो है ना वो पीपल्स को जो भी यहाँ पे सेवियर कोरोना वायरस डिजीज़ है उनको यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं इस तरीके का जो है एक्सपेरिमेंट करने के लिए। साथ ही इस बैंक में आप देखोगे तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है प्लाज्मा बैंक का, बिकॉज़ जो पेशेंट यहाँ पे सफ़र कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी फेस कर रहे हैं प्लाज्मा ब्लड प्लाज्मा को लेने के लिए। क्योंकि जो भी यहाँ पे आपके देखोगे कि हमारे यहाँ तो एक अलग तरीके का स्टिग्मा चलता है। ब्लड डोनेशन के लिए भी आप देखोगे कि थोड़ी प्रॉब्लम होती है कि लोग इसको अप्रिशिएट नहीं करते, बट मैं कहती हूँ कि आप लोग हर सिक्स मंथ में ब्लड को ज़रूर डोनेट किया कीजिए, क्योंकि हमारे कंट्रीज़ में बहुत सारे ऐसे लोगों की भी डेथ हो जाती है क्योंकि उनको सही टाइम पर सही ग्रुप का ब्लड नहीं मिल पाता। तो आप लोग के अगर यूनिक है, जैसे ए नेगेटिव हो गया, ओ पॉजिटिव है, ओ नेगेटिव है, तो ये सारे जो है ना प्लीज़ आप लोग डोनेट किया कीजिए ब्लड, क्योंकि इन सारे ब्लड्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। लेकिन हमारे सोसाइटी में इस चीज़ को अप्रिशिएट नहीं किया जाता। इवन अपने फैमिली में भी थोड़ा आप देखोगे कि मम्मी या पापा या फिर दादा या फिर नानी कोई भी होंगे जो कि इसको बोलेंगे कि नहीं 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 ब्लड डोनेट मत करो, कमज़ोरी हो जाएगा, क्या हो जाएगा, नहीं हो जाएगा। बट ब्लड डोनेट आप करते हो ना तो उसके पीछे बहुत बड़ा एडवांटेज भी है। एक तो क्या होता है कि हमारे बॉडी में जो गंदे ब्लड होते हैं ना वो निकल जाते हैं, एकदम रिजुवनेट हो जाती है हमारे ब्लड। उसके बाद जो ब्लड सर्कुलेशन हमारे बॉडी में होता है वो बहुत ही अच्छे तरीके से होता है और साथ ही आपके फेस और आपके बॉडी में ना एक शाइन आएगा, एक ग्लो आएगा। तो अगर आप लोग चाहते हो हमेशा यंग दिखना तो आपको ब्लड डोनेट करना चाहिए। उसी तरीके से प्लाज्मा डोनेट का बात क्या है कि जो भी पेशेंट यहाँ पे कोविड नाइन्टीन से ठीक होकर जो घर आ रहे हैं ना, कोई भी इंसान नहीं चाहेगा कि अब फिर से वो हॉस्पिटल जाए और अपने प्लाज्मा को डोनेट करे। तो ये क्या होता है, ये सिर्फ बहुत कम ही जो एजुकेटेड पर्सन होते हैं उन्हीं के द्वारा ये सारा काम किया जा रहा है। अदरवाइज़ काफ़ी लोग इस तरीके से जो है ना प्रॉब्लम ही फेस करते हैं और उनको जो है रोका जाता है। अगर यहाँ पे कोविड पेशेंट भी अगर रेडी हो जाते हैं प्लाज्मा डोनेट करने के लिए तो उनके फैमिली मेम्बर्स उनको रोक देते हैं। So these are the kinds of problem we are facing. तो इसलिए इस तरीके का बैंक बनाना नेसेसरी है कि जो भी लोग अगर चाहते हैं अपने इच्छा के अनुसार कि वो अपना ब्लड प्लाज्मा डोनेट कर सके तो वो यहाँ पे करते भी है, ठीक है। हर एक प्लाज्मा डोनेशंस जो है ना वो यहाँ पे दो पेशेंट को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जा सकता है। मतलब आप लोग समझ सकते हो कि आपकी कुछ एक डोनेशन के कारण जिससे आप में कोई हार्म नहीं हो रहा, आपके बॉडी में किसी भी तरीके का कोई भी प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगा, बट लेकिन आप जो है ना दो पेशेंट को आप यहाँ पे ट्रीट कर सकते हो। आप डॉक्टर नहीं होकर भी दो लोगों को यहाँ पे जो है हेल्प कर सकते हो, तो कितना बड़ा हेल्प हो जाता है आप ये समझ सकते हो, अंदाज़ा लगा सकते हो। इस बैंक में आप देखोगे तो 500 हंड्रेड एम एल ऑफ प्लाज्मा को कलेक्ट किया जा रहा है और ये डिपेंड करता है वेट, यानी कि आपका कितना वेट है उस हिसाब से जो है मेज़र करके डॉक्टर जो है वो आपके प्लाज्मा को लेते हैं। तो ये प्लाज्मा बैंक है। आई थिंक कि आप लोग के बारे में, आप लोग को इसके बारे में पता चला होगा, डिटेल में पता चला है कि क्यों हम लोग प्लाज्मा बैंक को यहाँ पे क्रिएट किया और दिल्ली में ही ये क्रिएट हुआ है। और साथ ही साथ प्लाज्मा क्या है इसके बारे में डिटेल आप लोग देख लिए, प्लाज्मा थेरेपी क्या है आप लोग समझ गए होंगे, और प्लाज्मा को क्यों डोनेट करना चाहिए ये भी आप लोग समझ गए। साथ ही ब्लड को भी आप लोग डोनेट कीजिए, ये मेरी तरीके से मेरे तरफ से एक रिक्वेस्ट है, क्योंकि काफ़ी बार मैं भी ये चीज़ देख चुकी हूँ कि बहुत ही नज़दीकी है मेरे भी, जो कि बिना ब्लड के ही कारण उनकी डेथ हो हो चुकी थी। तब से मुझे समझ में आया कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये सारी चीज़ों का। तो I don't want कि कोई भी इस चीज़ से सफ़र करे। देखिए, कोई डिजीज़ से अगर कोई आ, किसी की जान चले जाए या फिर अगर एक्सीडेंट होता है ऑन स्पॉट जान चले जाए तो वो वो बात अलग है। लेकिन आप समझ सकते हो कि आ, सारी चीज़ें ठीक होते हुए बस ब्लड की कमी के कारण किसी की जान चली जाती है तो कितना अफसोस होता है। तो ये सारी छोटी छोटी चीज़ है, आप समझ भी नहीं सकते हो कि आपके एक ब्लड डोनेशन से कितने सारे लोगों की ज़िंदगी बच सकती है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, एक कहते हैं ना कि आप अच्छा काम करना चाहो तो ज़रूर कर सकते हो। खैर कोई नहीं, चलिए। तो गाइस आज के लिए बस इतनी ही रखते हैं। नेक्स्ट हम लोग स्टार्ट करेंगे इंडिया ट्यूबरक्लोसिस रिपोर्ट 2020 और इसी के साथ जितनी रेस्ट ऑफ द टॉपिक्स है उसको हम लोग कंप्लीट करने का कोशिश करेंगे। तो आप लोग से जो क्वेश्चंस पूछा गया है उसका आंसर ज़रूर दीजिएगा। इसके अलावा अगर आप लोग को Uh, कोई भी पीडीएफ वगैरह चाहिए तो आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, जो कि Resource Point के नाम से है। इवन इसके अलावा अगर आप लोग को मेरी लेसन अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों के साथ सोशल नेटवर्किंग साइट्स में ज़रूर शेयर कीजिए एंड लाइक करना ना भूलिए। साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको आगे आने वाले दिनों में और अच्छी अच्छी वीडियोज़ जो है मिल सके। सो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.